तो नमस्कार दोस्तों, ये जो वीडियो है आपका इंग्लिश मीडियम वालों के लिए है, तो ऐसा नहीं है हिंदी मीडियम वाले भी देख सकते हैं, ठीक है। सभी लोग इस वीडियो को देखेंगे एंड समझेंगे ध्यान से। देखिए बढ़ते हैं आगे डायरेक्ट पॉइंट में कि वही चीज़ जो है हिंदी वाला आप लोग, मुझे विश्वास है कि आप लोग देख चुके होंगे, तो हिंदी वाला आप लोग देख लीजिएगा, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसके बाद अभी चलिए हम लोग इंग्लिश में बढ़ते हैं आगे। तो पहला क्वेश्चन ही आप देखते चलिए एंड डायरेक्ट कंप्लीट करते चलेंगे हम लोग। लिखा है कि describe the rock in details, मतलब कि जो इसका डिस्क्राइबेशन करना है पूरी तरीके से, रॉक के बारे में टोटल चीज़ लिखना है, लाइक जैसे हम लोग हिंदी मीडियम वालों में पढ़ चुके थे वैसे ही देखिएगा, बहुत अच्छे से हम लोगों ने यहाँ पे एक्सप्लेन करने की कोशिश किया है। लिखा है the substance found in the upper layer of the earth और the earth surface whether they are of hard nature like granite and sandstone और सॉफ्ट लाइक सैंड, ठीक है, कि मतलब बालू के जैसे ग्रेनाइट जैसे कठोर भी हो सकता है तथा जो बालू होता है उसके जैसे मुलायम भी हो सकते हैं, तो वो सबको हम लोग मतलब रॉक्सी बोल देंगे। उसके बाद लिखा है permeable like chalk and limestone और इम्पर्सिव लाइक जो स्लेट होता है ना उस टाइप से। There are composed of different types of minerals. Okay, बढ़ते हैं नेक्स्ट, आप नोट करते चलेंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट, यहाँ पे देख सकते हैं आप rocks are sometimes made of of a single minerals, मतलब जो कुछ कुछ जो ऐसे जो रॉक्स होते हैं जो सिंगल मिनरल्स से मिलकर बने होते हैं। But generally rocks are a mixture of two और मोर मिनरल्स, कि कभी कभी जो जनरली जो सामान्यतः जो होते हैं ना हमारे जो रॉक्स जिस चीज़ से वो बनते हैं, तो वो um, या तो दो से या तो दो से ज़्यादा मतलब मिश्रण होते हैं वो, ठीक है। इसी के बाद द अर्थ क्रस्ट, मतलब कि क्रस्ट में होता है ऊपर का लेयर, जो पृथ्वी का जो सबसे ऊपर का लेयर है वो क्रस्ट की अगर बात करें तो वो made up of about twenty two two thousand minerals, ठीक है, कि जो ऊपर का जो उसका जो सरफेस बना हुआ है क्रस्ट वो है टू थाउजेंड मिनरल्स से मिलकर बना हुआ है, ऐसा हम लोग मानते हैं। But only a few of these elements are important, लेकिन उसमें से जो है कुछ एलिमेंट्स ही इम्पोर्टेंट माने जाते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे देखिएगा कि 2000, तो अभी आपने देखा कि 2000 मिनरल्स वहाँ मिलकर बने हुए हैं, लेकिन उसी में जो चीज़ आता है mainly only 20 minerals are considered important from the point of view of landform formation, मतलब कि ऐसा माना जाता है कि 2000 खनिजों से मिलकर तो ऊपर का वो क्रस्ट बना हुआ है, जो पृथ्वी का जो ऊपर का भाग जो क्रस्ट है वो 2000 मिनरल्स से मिलकर तो बना हुआ है, टू थाउजेंड मिनरल्स से मिलकर बना हुआ है, लेकिन उसमें से जो है ट्वेंटी मिनरल्स जो हैं यही इंपॉर्टेंट माने जाते हैं। कब? अगर हम लोग फॉर्मेशन की बात करें तब। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि all the hard and soft material of the crust are called rocks. मतलब रॉक्स किसे कहेंगे? जितने भी हार्ड एंड सॉफ्ट मटेरियल हमारे भूपर्पटी पे हैं वो सभी रॉक्स ही हैं। लाइक अगर हम एक सॉइल की भी अगर बात करते हैं, कोई एक सॉइल का एक टुकड़ा सा स्मॉलेस्ट यूनिट की भी अगर बात करते हैं तो वो भी क्या है, एक प्रकार का यही स्टोन ही है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं एग्जांपल में सैंड लिखा हुआ है, सैंड क्ले, ये सब लिखा हुआ है। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट यहाँ पे, it can be as hard as granite and as soft as clay. यह जो है ग्रेनाइट जैसा कठोर भी हो सकता है एंड मिट्टी के जैसा मुलायम भी हो सकता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट यहाँ पे कि अगर हम लोग इसको अदर वर्ड में अगर बोलना चाहें तो the hard part of the earth surface is called rock और रॉक। मतलब सेल या चट्टान एक ही चीज़ होता है, दोनों का इंग्लिश सेम हो गया यहाँ पे, ठीक है। It is the basic unit of the structure of the outer layer of the earth. यह जो है अर्थ के आउटर लेयर मीन्स जो क्रस्ट है उसको बनाने के लिए इसको बेसिक स्ट्रक्चर के रूप में हम लोग मान सकते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन नंबर टू है उसे आप देखेंगे ध्यानपूर्वक। जिनको इंग्लिश मीडियम समझ में नहीं आ रहा है, हिंदी मीडियम का वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर चेक कर लेना। ओके, तो देखिए how many types of rocks are there, कि मतलब इस प्रकार से कितने प्रकार के हमारे रॉक हो जाते हैं। तो देखिए ध्यान से यहाँ पे, it is divided into three parts on the basis of origin, कि इनकी जो उत्पत्ति हुआ, जिस प्रकार से इनका ओरिजिन हुआ उसके हिसाब से थ्री पार्ट्स में इनको डिवाइड किया गया है। फर्स्ट को इग्नियस, इसको हिंदी में आग्नेय कहते हैं। क्या कहते हैं? आग्नेय कहते हैं। एंड इसको सेकंड में सेडिमेंट्री, इसको अवसादी कहते हैं। थोड़ा सा हिंदी भी समझते चलिए, ठीक है। एंड नेक्स्ट जो हो गया आपका मेटामॉर्फिक, नंबर थ्री वाला मेटामॉर्फिक, इसका मतलब होता है कायांतरित। क्या होता है? कायांतरित। ने ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर, जो कि फटाफट क्लियर करते हैं। From where did the rock originated, ठीक है, मतलब कि इनकी उत्पत्ति मतलब कहाँ से होती है, इस प्रकार से माना जाता है। तो जैसा कि हम सब जानते हैं, थोड़ा सा उसको हम समझाने का प्रयास करते हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं कि पृथ्वी जो है पहले एक आग का गोला होता है स्टार्टिंग में, उसके बाद जब ये ठंडा होता है तो द्रव वाले रूप में आता है। ओके, और जब और ये ठंडा हो जाता है तो इसे हम लोग ठोस अवस्था में अभी बोलते हैं कि अभी जो है जीवन संभव है ठोस अवस्था में आने के बाद। तो अभी के समय में इसमें क्या है कि ठोस अवस्था में है तो इसके पास प्रकृतियों का निर्माण हुआ है, है ना, प्रकृति का निर्माण हुआ है, प्रकृति का निर्माण हुआ जिसकी वजह से यहाँ पे जीवन जीना शुरू हुआ। तो इस टाइप से जो बहुत सारे आपदाएं हुई, घटनाएं हुई, तो उन घटनाओं की वजह से जो है चट्टानों की उत्पत्ति होती है। देखिए ध्यान से यहाँ पे लिखे हैं हम उसी चीज़ को, we all know that the earth was, ठीक है, initially a ball of fire which cooled over time which was the creation of nature, ठीक है, कि जो इनिशियली ये एक बॉल ऑफ फायर है कि आग का एक गोला गेंद जैसा ये होता है एंड उसी के बाद कूल्ड हो होकर ये क्या होता है ओवर टाइम ये क्रिएशन ऑफ नेचर यहाँ पे जो है उस तरीके से जो ऐसा कभी हमने लिख कर बताया तो ऐसे ही ठंडा होकर द्रव रूप में आएगा, उसके बाद ये ठोस अवस्था में आता है। इस प्रकार से यहाँ पे नेचर का स्टार्टअप होता है। In this formation rocks were formed as a result of wear and and tear at, ठीक है, many place in the earth. क्या हुआ कि बहुत सारे आपदाओं के चलते क्या हुआ कि अर्थ पे ये सब का निर्माण होता है। इन दिस वे, ठीक है, many types of minerals are found in the earth. मतलब कि इस परिस्थिति में बहुत सारे जो एलिमेंट्स हो गए, मिनरल्स हो गए, सब आपको पाए गए। But there are some main minerals which are useful in making rocks. अब माना जाता है कि इस जब उल्टन पलटन हुआ, ऐसा कुछ हुआ, तो बहुत सारे जो मिनरल्स है ऊपर आ गए एंड इसमें से हम लोग तो ऐसा मानते हैं कि बहुत सारे ये होते हैं, लेकिन इसमें हम बताते हैं कि कुछ ऐसे ऐसे मतलब कि मिनरल्स हैं, जैसे कि हम बात करें कि बहुत सारे मिनरल्स के बारे में पढ़ें तो कभी-कभी इसमें से कहा जाता है कि माने छोटा सा चट्टान का टुकड़ा है तो इसमें हम लोग एक मिनरल से ही वो बन जाएगा। मतलब बताते हैं ना कि मिनरल के समूह को ही हम लोग group of minerals is called rock. तो ये छोटा सा होता है तो इसमें एक भी हो सकता है, लेकिन अगर बड़ा सा अगर चट्टान है तो इसमें दो या दो से अधिक क्या हो सकता है, मतलब मिनरल्स हो सकते हैं। तो उसी चीज़ को यहाँ पे मैंने लिखा है, यहाँ पे देख सकते हैं आप आराम से। In in this way different type of element together from the formation of rock. ऐसे तो हम लोग समझ सकते हैं कि बहुत प्रकार के तत्व मिलकर एक चट्टानों का निर्माण करते हैं, but there are eight main elements from which about 98% of the rocks are made up. अब जो होता है आठ हम लोग एलिमेंट्स की बात करेंगे जिसमें से किसी भी चट्टान को अंठानवे परसेंट हम लोग बना सकते हैं। ओके, तो उनके बारे में अभी नीचे हम लोग देखने वाले हैं। So let's know about this elements. तो आइए इनके बारे में हम अच्छे से जानते हैं। तो दिस एलिमेंट्स आर, आप देख सकते हैं नंबर वन पे है ऑक्सीजन जो पाया जाता है सेवन फोर्टी सेवन परसेंट, सिलिकॉन है तो जो कि होता है ट्वेंटी एट परसेंट, एल्यूमिनियम है जो कि एट परसेंट होता है, आयरन है जो कि फाइव परसेंट होता है। इन बढ़ते हैं आगे, अभी तक चार हुआ, आगे देखते हैं यहाँ पे देख सकते हैं आप कैल्शियम, सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, इस प्रकार से इनका परसेंटेज नहीं दिखाया है। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट। यहाँ पे आप देख सकते हो कि इस प्रकार से तो हो गया कि उतने सारे एलिमेंट्स आपको अलग से मिल रहे हैं, लेकिन अब मिन, मिनरल्स की बात करते हैं। Although the number of minerals in the crust is in thousand of million, कि जैसे क्रस्ट के निर्माण में तो थाउजेंड मिलियन वो मिनरल्स मिलकर बनाए हैं उसे, but only six mineral are mainly found. मतलब कि चट्टानों में कितने पाए जाते हैं, ओनली सिक्स मिनरल्स ही पाए जाते हैं। Okay, next these minerals are, देख सकते हैं फेल्सपार हो गया, क्वार्ट्ज हो गया, पायरोसिस हो गया, ठीक है, एम्फ एम्फवोल्स हो गया, एम्फीवोल्स हो गया, उसके बाद माइका हो गया, उसके बाद ओविली ओलवीवाइन हो गया, ओल ओलवाइन हो गया, ओलीवाइन हो गया, ठीक है, ओल ओलीवाइन नाम अच्छे से याद रखिएगा, ओलीवाइन।
Among the rock forming minerals silicates are the most, मतलब कि उसको इम्पोर्टेंट मतलब ऐसा माना जाता है, ठीक है, प्रोमिनेंट इसको माना जाता है कि सिलिकेट जो है उसको प्रथम प्राथमिकता दी जाती है, मतलब कि फॉर्मिंग मिनरल्स में, मतलब रॉक का अगर फॉर्मिंग हो रहा है तो, followed by oxide and carbonates respectively, मतलब कि नंबर वन पे जो आता है आपका सिलिकेट आ गया, नंबर टू पे आ गया आपका ये ऑक्साइड आ गया, नंबर थ्री पे आपका कार्बोनेट्स आ जाते हैं। ओके, उससे उसके हिसाब से बढ़ते हैं आगे हम लोग। अब पढ़ लेते हैं टाइप्स ऑफ रॉक। ये सब इस प्रकार से क्वेश्चन पूछ सकता है, तो यहाँ पे मैंने क्वेश्चन ना दे करके पॉइंट दिया हुआ है बहुत अच्छे से। तो if seen in general term, अगर हम लोग जनरल टर्म की बात करें, there are three types of rocks, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास तीन प्रकार के चट्टानें होते हैं, जैसे कि अभी आपने देखा था इग्नियस, सेडिमेंट्री, मेटामॉर्फिक। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ लेते हैं इग्नियस रॉक्स के बारे में, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद देखिएगा, they are also called primary rocks because other rocks are formed directly और इनडायरेक्टली फ्रॉम इग्नियस रॉक्स। कि जो होता है इसको हम लोग प्राइमरी सेल कहते हैं कि जो अदर जो होते हैं वो डायरेक्टली इनडायरेक्टली इग्नियस रॉक्स से ही वो फॉर्म फॉर्म्ड होते हैं, तो इसलिए। और पृथ्वी पर ये जो होते हैं सबसे पहले वो फाउंड किए गए थे, सबसे पहले ये इग्नियस रॉक्स का ही खोज हुआ था इस प्रकार से, तो इसे हम लोग प्राथमिक सेल भी बोल सकते हैं। तो इसको हम लोग जो है इग्नियस रॉक्स को प्राइमरी सेल तो बोल ही सकते हैं, प्राइमरी रॉक्स, ठीक है, प्राइमरी रॉक्स इसको हम बोल सकते हैं। It is the it it is formed by the cooling and solid solidification solidification of magma and lava, ठीक है, emanating from a volcanic eruption. मतलब समझिए कि जब विस्फोट होता है तो लावा मैग्मा जो होता है उसके ठंडे होने से इग्नियस रॉक्स का निर्माण होता है, ओरिजिन होता है। नेक्स्ट आप देख सकते हो, hence they are also called igneous, इसीलिए इसे जो है हम लोग इग्नियस कहते हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है आग्नेय, ये गलत हो गया यहाँ पे, देखिए ये टाइपिंग गलत हो गया यहाँ पे, इग्नियस मीन्स यहाँ पे हम लोग लिखे थे, आप सुधार लीजिएगा। Igneous means volcanic eruption here, यहाँ पे इग्नियस का मतलब क्या है, वोल्केनिक यूरोप्शन की मतलब जो विस्फोट हुआ उस उसकी वजह से। नेक्स्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसीलिए मैं इसका नोट्स देने के लिए उतना नहीं बोलता हूँ, कभी कभी मिस्टेक होता है उसको हम लोग अपने में सुधार सकते हैं। Layers are not found in these rocks, इन जो चट्टानें होती है इसमें किसी प्रकार का कोई भी लेयर नहीं होता है, नॉर फॉसिल्स, ना ही जीवाश्म कोई पाया जाता है। जीवाश्म में आपको कोल, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस आप समझ सकते हैं आर फाउंड। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट हम लोग, आप इसे नोट्स करते चलोगे। एंड नेक्स्ट में लिखा हुआ है these rocks are full of metallic minerals, ये जो चट्टानें होती है धात्विक खनिजों से फुल होती है, लाइक आयरन हो गया, गोल्ड हो गया, सिल्वर, निकेल, कॉपर एटसेट्रा, बहुत सारी चीज़ें हैं। उसके बाद दोस्तों हम लोग बात कर लेते हैं थोड़ा सा आगे कि अगर इन चट्टानों का अगर हमको उपयोग करना होगा इग्नियस का, तो हम लोग तो उपयोग तो नहीं कर पाएंगे। तो इसमें बात आती है कि उपयोग करने के पीछे का एक ही रीज़न हमको आता है देखने को, उपयोग करना पड़ेगा कब, कि बड़े बड़े जो चट्टान होते हैं उसको तो तोड़ हम लोग नहीं सकते हैं, तो उसका आता है कि इसका उपयोग हम लोग कब करेंगे, जब इसका विदरिंग होगा तब। तो इसका विदरिंग करने में जो सबसे पहला जो हमारा सिस्टम आता है फिजिकल तंत्र से, फिजिकल सिस्टम से ही हम लोग इसको मतलब फिजिकल प्रोसेस हमारे पास जितने भी हैं उससे ही हम इसे उपयोग में ला सकते हैं। लाइक जैसे कि बड़ा सा चट्टान है, उसको हम लोग मकान बनाना है तो उसको हम लोग तोड़ेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं उसी चीज़ को यहाँ पे मैंने लिखा है कि physical and mechanical weathering occurs most of these rocks while chemical weathering of these rocks is less but ninety percent of the crust is made up of igneous rocks. मतलब यहाँ पे बताया गया कि जो भी हमको इसका उपयोग करना होगा तो हम लोग इसका फिजिकल uh, या मैकेनिकल तरीके से विदरिंग करा के हम लोग इसका उपयोग कर सकते हैं, लेकिन केमिकल्स उतना नहीं है। अब यहाँ मैटर ये है कि जो जो क्रस्ट जो बना है पृथ्वी का जो ऊपर का लेयर वो 90% इग्नियस रॉक से ही मिलकर बना हुआ है। ओके, तो इसी चीज़ को मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। Crystals are found in this rocks, इन सभी चट्टानों में क्रिस्टल की संरचना पाई जाती है, क्रिस्टल स्ट्रक्चर इसमें पाई जाती है। रॉक्स मेड ऑफ फायर, जो ये होते हैं आग से तो मिलकर बने ही होते हैं। That is the rocks formed by the cooling of lava, lava के ठंडे होने से भी ये बनते हैं, मैग्मा को भी ठंडे होने से। एंड जो लावा एंड मैग्मा जो होते हैं, डस्ट पार्टिकल जितने भी हमारे होते हैं एटमॉस्फेयर में एंड माई इन्वायरमेंट में, उन सभी से ये वाल्कन्स जो वाल्कनियस जितने भी ये सभी चीज़ें हैं वो सभी मिलकर इग्नियस रॉक्स कहलाते हैं। तो इस प्रकार से आपका इग्नियस रॉक्स का बहुत अच्छा डिफिनेशन हो गया। आई होप दैट आप समझ पा रहे होंगे। These are also called primary and mother rocks की इन सभी को मतलब ये ऐसा चट्टान है कि सभी का ये मदर कहलाता है, क्योंकि मदर फादर कुछ भी आप बोल सकते हो, क्योंकि ये सभी का पेरेंट्स ही है एक तरीके से। एंड प्राइमरी सेल तो इसे कहते ही हैं, प्राइमरी सेल हम बोल रहे हैं, प्राइमरी सेल मतलब देना प्राइमरी रॉक्स, ठीक है। Layer and fossils are not found in these rocks, इसमें किसी प्रकार का कोई भी जीवाश्म, कोई भी अस्तर, कोई भी परत नहीं पाया जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट हम लोग कि major minerals like iron, gold, nickel, zinc are found in this rocks. ये जो होता है इसमें ज़्यादातर हम लोग आयरन, गोल्ड, निकेल, जिंक इन सभी को पाते हैं। इसके बाद लिखा हुआ है these rocks are economically, ठीक है, प्रोस्पेरियस, मतलब कि ये जो होते हैं एक आर्थिक स्थिति से बहुत अच्छे, ये जो चट्टान होते हैं बहुत उपयोगी होते हैं आर्थिक स्थिति से, समझ सकते हैं आप। इसके बाद लिखा हुआ है कि एग्जाम्पल्स ऑफ इग्नियस रॉक्स बहुत आ, मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि इसका जो है एग्जांपल हम किस टाइप से देंगे। तो नंबर वन पे आपका ग्रेनाइट है, नंबर टू पे बेसाल्ट है, नंबर थ्री पे पे, पे पेगमाटाइड है, ठीक है। नंबर थ्री पे क्या है, पेगमाटाइड। नेक्स्ट अभी एक चीज़ है कि बिटुमिन्स जो हम लोग सड़क बनाने के लिए जो मोस्टली इस्तेमाल करते हैं, bituminous is a prime example of this, कि मतलब ये जो होता है प्रथम मतलब एग्जाम्पल के रूप में अगर हम लोग लेना चाहें तो बिटुमिन्स का हम लोग एग्जाम्पल ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हो यहाँ पे कि write the type of igneous rocks, कि अब जो इग्नियस रॉक्स होते हैं इनका टाइप कितने हैं, कितने टाइप के ये पाए जाते हैं। तो there are two types of igneous rocks according to their position and composition. Type of igneous rocks यहाँ पे दिया हुआ है। ओके, तो देख सकते हैं यहाँ पे इंट्रसिव इग्नियस रॉक्स, यहाँ पे एक्सट्रसिव इग्नियस रॉक्स, इसका मतलब हो गया अंतर्वेदी जो पृथ्वी के अंदर है और ये जो पृथ्वी के बाहर होते हैं उन्हें बोला जाता है, ठीक है। अब ये कैसे पाए जाएंगे आप समझो थोड़ा सा कि मान लो पृथ्वी है एंड नीचे जो भी मैग्मा लावा के ठंडा होने से जो इग्नियस रॉक्स बना उसे हम लोग इंट्रसिव बोल देंगे, और जो ज्वालामुखी के विस्फोट के बाद जो बाहर में बनते हैं बड़े बड़े चट्टान उन्हें हम लोग एक्सट्रसिव बोल देंगे। ओके, तो ये था थोड़ा सा टॉपिक, आप समझ पा रहे होंगे। उसके बाद नंबर टू पर हमारा आ जाता है फ्रेंड्स सेडिमेंट्री रॉक्स आ जाता है। तो समझिए ध्यान से, दीज रॉक्स आर मोस्ट, ठीक है, wide spread on the surface and are formed by the deposition and sediment on the surface, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देख सकते हैं आप, layer are found in it, इनमें जो होते हैं थोड़ा थोड़ा ना लेयर पाए जाते हैं, hence this hence the absence of crystals, इसमें उतने ज़्यादा मतलब क्रिस्टल नहीं होते हैं, ना की मात्रा में इसमें पाए जाते हैं। Fossils are found in it, इसमें जीवाश्म भी पाए जाते हैं, लाइक कोल मीन्स कोयला होता है, petroleum gas are related to this, इससे संबंधित सभी चीज़ें इसमें पाई जाएगी। Sedimentary rocks are rich in minerals and sedimentary rocks play the most important role of soil formation. की जो सॉइल फॉर्मेशन होता है उसमें बहुत बड़ा प्ले रोल है इसका, मतलब सेडिमेंट्री रॉक का। उसके बाद sedimentary rock are formed from igneous rocks, ये जो होते हैं इग्नियस रॉक्स से ही ये फॉर्म्ड होते हैं sedimentary rocks. Sedimentary rocks are formed when igneous rocks move away due to wind and water and freeze. ये जो होते हैं कैसे बनते हैं सेडिमेंट्री रॉक इग्नियस से कि वाइंड हवा के चलते, पानी के चलते, फ्रीज ठंडा होने के चलते, ये सभी के चलते ये क्या बनते हैं, सेडिमेंट्री रॉक्स का निर्माण हो जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे अब देखिए उसी के बारे में आगे हम लोग लिखे हैं कि because of their formation from igneous rocks these rocks are called sedimentary rocks. जब इसका फॉर्मेशन हो जाता है इग्नियस रॉक्स से तब इसको हम लोग बोल देते हैं सेडिमेंट्री रॉक्स सब बन चुका है। सेडिमेंट्री मीन्स ट्रिक है, सैंड आप याद रखना, सैंड, ठीक है, सैंड मतलब बालू होता है, बालू जैसी संरचनाओं वाली, मतलब उससे कुछ मोटी वाली संरचना वाली भी हम लोग उसे सेडिमेंट्री रॉक्स ही बोलेंगे। ओके, अब आप देख सकते हो यहाँ पे नेक्स्ट है sedimentary rocks are formed by the deposition of igneous layer, igneous rocks layer by layer. ये जो होते हैं लेयर बाय लेयर होती है। उसके बाद जो है इसी में आप देख सकते हो therefore sedimentary rocks are also called layered rocks. परतदार चट्टान हमने बताया था कि सिचुएशन के हिसाब से हम लोग बोल सकते हैं, लेकिन इस प्रकार के इसमें जो लिखे हैं तो इसका भी कोई ना कोई होता है। बाकी हम हर एक वीडियो में बोलें कि लेयर्ड रॉक्स जो है मेटामॉर्फिक को बोला जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हैं fossils are found in this rocks, इसमें तो पाए जाते हैं जीवाश्म। Minerals oil and shale gas, ठीक है, shale gas etcetera also found that. तो सेल में से यहाँ पे ये मत समझना, ठीक है, पेट्रो गैस समझना कि जो चट्टानी गैस जितने भी होते हैं सभी इसमें पाए जाएंगे। एग्जाम्पल्स ऑफ सेडिमेंट्री रॉक्स की सेडिमेंट्री रॉक्स के एग्जाम्पल क्या है, तो यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। सैंडस्टोन हो गया, डोलोमाइट हो गया, लिग्नेटा लिग्नाइट हो गया, लाइमस्टोन हो गया, कोल एटसेट्रा। कोल मीन्स होता है कोयला। ये सभी चीज़ों के बारे में आप लिख लोगे या स्क्रीनशॉट ले लोगे। नेक्स्ट बढ़ते हैं फटाफट, क्योंकि इसमें हम लोग स्पीड करना है। इसका हिंदी का वीडियो हम ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं, आई होप दैट आप उसे जल्दी से देख लेंगे। The deposition of sediments on the surface is related to the following three process, ठीक है। तो जो डिपोजिशन की अगर बात करें इन चट्टानों की, नंबर वन पे mechanical process, biological process, chemical process. इसी में आपका पहला आ जाता है कि मैकेनिकल प्रोसेस में कि in this process sediments are deposited और डिपो deposited by rivers, canals, wind and ocean currents and waves. Example sandstone, clay, shale, ठीक है, लियोसिस, इस टाइप से। उसके बाद बायोलॉजिकल जो प्रोसेस है उसमें deposition occurs by biological decomposition of organic matter of dead plant and animals, like क्या हो जाता है, पीट हो गया, कोल हो गया, कोरल हो गया, रिप्स हो गया इत्यादि। केमिकल प्रोसेस में क्या है कि बढ़ते हैं आगे, इसको आप नोट करते चलिएगा, याद करते चलिएगा। These sediments are deposited at the bottom of the water bodies, ठीक है। These sediments are soluble in water and get deposited at the bottom of the water with time. Example जैसे हो गया जिप्सम, रॉक्स, साल्ट। ओके, तो इस तरीके की चीज़ें हैं, आप देख सकते हैं, एग्जाम्पल्स भी सबका मिल रहा है। लास्ट आपका टॉपिक बच रहा है मेटामॉर्फिक रॉक, इसी में हम लोग बहुत अच्छे से पढ़ने वाले हैं। देखिएगा मेटामॉर्फिक क्या होता है, इसको हम लोग बोल सकते हैं कि जो होता है इन लोग ना है ना जो अपना चेंज करते रहता है formed. It is formed by changes in igneous rocks and sedimentary rocks due to the effect of heat and pressure की वजह से ये बनते हैं। Under it uh, influence both of physical and chemical properties of igneous rocks and sedimentary rocks change, ठीक है। सेडिमेंट्री रॉक्स के चेंज होने के बाद एंड इसमें फिजिकल केमिकल एंड जितने भी यहाँ पे आप देख पा रहे हो इफेक्ट हीट एंड प्रेशर की वजह से ये बनते हैं। लाइक जैसे कि सेडिमेंट्री रॉक्स की अगर एग्जांपल की बात करें उनके टुकड़ों की, तो उनके टुकड़े बहुत छोटे छोटे हो जाते हैं सेडिमेंट्री रॉक्स के। तो ये जो होते हैं अगर ये एक साथ हीट टेम्परेचर की वजह से लेयर बाय लेयर जम जा रहे हैं तब तो भैया ठीक है ये, लेकिन फिर दिक्कत क्या है कि अगर ये जो है एक अकेला चला गया इधर, एक इधर चला गया, ठीक है, एक इधर एक इधर, तो क्या होगा कि रगड़ाते रगड़ाते इसमें फ्रिक्शन होते होते ये मिट्टी बन जाएंगे। क्या हो जाएंगे, मिट्टी। तो इस प्रकार से मिट्टी की भी संरचना हो जाती है, ठीक है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे आप देख सकते हैं due to fire pressure and chemical action the form of sedimentary rocks is change due to which metamorphic rock are formed. Okay, यहाँ पे आप देख सकते हो that is when there is a change in the environment there is a breakdown and chemical reaction in the rock due to which their shape and form changes and this lead to the formation and metamorphic rock. Okay, अब यहाँ पे कुछ हम लोग जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में बात कर लेंगे। जो नंबर वन पे है these rocks are two types. इस प्रकार के जो मेटामॉर्फिक होते हैं दो टाइप के होते हैं, इग्नियस मेटामॉर्फिक रॉक। इग्नियस से जो डायरेक्ट मेटामॉर्फिक बनते हैं वो ग्रेनाइट होते हैं आपके। उसके बाद एक ग्रेनाइट के साथ साथ बेसाल्ट हमारे आ जाते हैं। उसके बाद सेडिमेंट्री से मेटामॉर्फिक जो बनते हैं metamorphosed of sand from sandstone, इसमें लाइमस्टोन मार्बल हमारे आते हैं। इसके बाद अब देखिए बहुत अच्छा अच्छा क्वेश्चन है ऑब्जेक्टिव टाइप के कि which is the oldest rock, कि जो है सबसे पुराना जो है चट्टान कौन सा है। तो earth crust is made up of rock and rock is made up of natural substance called minerals. आपको पता है कि जो क्रस्ट है ऊपर का वो बना हुआ है आपका मिनरल्स से, एंड सबसे पहला अगर चट्टान की बात करें तो इग्नियस रॉक्स ही है, ठीक है। नेक्स्ट इसी के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। After the origin of the earth these rocks have been formed first. सबसे पहले ओरिजिन होने से के बाद ये पहला चट्टान बना था। Hence they are also called primary rocks, इसे ही हम लोग प्राइमरी रॉक्स भी बोल देते हैं। उसके बाद igneous rocks are formed by the cooling of magma और लावा, ठीक है, इमेनेटिंग फ्रॉम ए वोल्केनो, ओके। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो layers are not found in igneous rocks, इसमें तो किसी प्रकार का वो नहीं है, ऊपर वाला ही ये सब लिखना पड़ा। Since these rocks are formed by the, ठीक है, cloud emanating from the volcano, these rocks are found more in volcanic areas. उसके बाद नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं, सबसे ज़्यादा वोल्केनिक एरियाज में ये मिलेंगे आपको, ज्वालामुखी क्षेत्र में। Metallic minerals are found in, ठीक है, अबाउंडेंस इन इग्नियस रॉक्स, ठीक है। उसके बाद fossils are not found in igneous rocks, igneous rocks में किसी प्रकार कोई भी एनी फॉसिल्स नहीं पाए जाएंगे। एग्जाम्पल्स इसका granite, basalt, gabbro, diorite, pegmatite, syenite, ठीक है, ये सभी हो जाएंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट हम लोग कि अब देखिए ऑब्जेक्टिव मिलेगा आपको कि मतलब एक वर्ड में एक सेंटेंस में रिप्लाई देने के लिए कि which is the hardest rock, सबसे जो हार्डेस्ट रॉक है कौन सा है, तो ये होता है आग्नेय। देखिए यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक कैसे होता है, आग्नेय ना बोल करके हम लोग इसे इग्नियस बोल देंगे। क्या बोल देंगे? इग्नियस, ठीक है, इग्नियस रॉक, ओके। देखिए थोड़ा सा मिस्टेक हो जाता है ऐसे ही, इसको ये ना बोल करके हम लोग क्या बोलेंगे, आ, उसे क्या, आग्नेय को इग्नियस बोल देंगे, इग्नियस, ठीक है, इग्नियस आप लोग लिख लेना। नेक्स्ट यहाँ पे कि how many types of igneous rock are there, कि कितने टाइप है इग्नियस रॉक्स के यहाँ पे। तो इग्नियस के जो है ऐसे तो वहाँ पे दो थे, लेकिन यहाँ पे प्लूटोनिक आ जाते हैं, ठीक है, एंड ह्यूपेबिसल आ जाते हैं यहाँ पे, वेल्केनिक आ जाते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे कि how many types of rocks are found in India, कि कितने प्रकार के चट्टान जो हैं इंडिया में ज़्यादा पाए जाते हैं, कहाँ कहाँ पे पाए जाते हैं, तो इस वो सब चीज़ों के बारे में लगभग छः या सात होगा। रॉक्स आर आर्कियन ऑर्डर, ठीक है, दक्कन ट्रैप, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे कड़प्पा रॉक्स, उसके बाद बोला जाता है रॉक्स इन विंध्यन ऑर्डर, इसके बाद रॉक्स ऑफ धारवाड़ ऑर्डर, उसके बाद है रॉक्स इन गोंडवाना ऑर्डर। ये पाया जाता है झारखंड में, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट यहाँ पे कि what is another name of sedimentary rocks, तो इसे सेडिमेंट्री रॉक तो कहते हैं, लेकिन सेडिमेंट्री को दोस्तों हम लोग लेयर्ड रॉक भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लेयर्ड रॉक भी बोल सकते हैं। तो इस प्रकार से आप इसे कंप्लीट कर लेना। इसके बाद यहाँ पे आ गया मेरा कि which is the oldest rock in India, सबसे जो पुराना है वो इग्नियस हो गया आपका। अभी देखिए फिर से वो उसी चीज़ को पूछा यहाँ पे, which is the large latest rock of India, जो सबसे जो अंतिम में जो लेटेस्ट है वो क्या है कि लेटेस्ट है गोंडवाना का, जो गोंडवाना जो ऑर्डर है ना यहाँ का। उसके बाद What is an example of a sedimentary rock, इसका एक एग्जाम्पल आपको देना है, तो एक नहीं आपके पास हज़ार एग्जाम्पल है यहाँ पे। कोल हो गया, बॉक्साइट हो गया, लेटेराइट, साल्ट, जिप्सम, फॉस्फेट, ठीक है। उसके बाद मैग्नेसाइट, सीमेंट और मतलब कि सीमेंट एस जितने भी हो गया, लाइमस्टोन एटसेट्रा, ये सब आपके एग्जाम्पल हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है which rock is marble metamorphic rock, ठीक है। तो इस प्रकार से अभी एक और क्वेश्चन है हमारे पास कि न, कुछ कुछ नदियां भी हैं जिनके डिपॉजिट्स में ये सब मिलते हैं बहुत ज़्यादा। तो कोल, हम यहाँ पे जो क्वेश्चन है कोल केवल पूछ रहा है, कोल फाउंड कहाँ पे होता है, तो coal found in the sedimentary rocks of Mahanadi, Damodar and Godavari, जो कि ये सभी नदियाँ झारखंड में सबसे ज़्यादा हैं। तो इस तरीके की चीज़ें हैं। एंड अभी तक अब, अब हमारी बात सुनिए ध्यान से, इसको करना है नोट्स, वीडियो कैसे आपको प्राप्त करना है उसे भी हम बता रहे हैं। ये मेरा हो गया इंस्टा आईडी, यहाँ पे व्हाट्सअप ओनली, कॉल नहीं। इसके बाद अब देखिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको सब मिलेगा कैसे। एक ग्रीन कलर का लोगो होगा, उसमें मेरा फोटो एंड वो चैनल का नाम लिखा होगा। उस पर आपको नंबर वन पे अगर आप उस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको होम पेज दिख जाएगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे वीडियो का ऑप्शन दिखेगा, तो वीडियो पे आपको क्लिक नहीं करना है, होम पे भी नहीं करना, होम पे भी नहीं, हाँ क्लिक कीजिएगा तो होम पे ही भी जाएगा, लेकिन यहाँ पे जो आपको दिखेगा वो दिखता है प्ले लिस्ट। क्या दिखेगा? प्ले लिस्ट। तो प्ले लिस्ट पे क्लिक कीजिएगा, वहाँ पे आपको लिखा हुआ मिल जाएगा कि class twelfth geology, class twelfth geology exam, ठीक है, दो हज़ार बाईस तेईस। उस पर जाकर आप सीरियल से ऊपर से लेकर नीचे तक वीडियोज़ को देखेंगे एंड कोई भी अपडेट अगर उसमें आया होगा तो सबसे नीचे जाकर आप चेक करोगे, ठीक है। इस प्रकार से वीडियो होता है ख़त्म। एंड अभी तक आप अगर चैनल पर नए हो तो ये करो, ये करो एंड ये करो, ठीक है, वेरी गुड। मिलते हैं न्यू लेक्चरर में, तब तक के लिए जय हिंद।